नमस्कार। सोयाबीन की नई नई वैरायटी आ रही हैं, नए नए नाम किसानों के सामने आ रहे हैं, तो किसान काफ़ी भ्रमित हो रहे हैं और भ्रमित होना लाजमी भी है क्योंकि किसान फ़िलहाल किसी नई विकल्प की तलाश में है, क्योंकि जो वैरायटी JS 9560 हम लोग बो रहे हैं उस वैरायटी में काफ़ी कीड़े और बीमारियां आने लग गए हैं, क्योंकि ये वैरायटी पंद्रह साल पुरानी हो गई है। और इसका जो विकल्प है JS 2034 जो पिछले चार पाँच साल से सामने आया है, उसकी हाइट थोड़ी कम रहती है, इसलिए कंबाइन हार्वेस्टिंग में दिक्कत आती है। तो इसलिए आज इस वीडियो में मैं जो नई किस्मों के आप नाम सुन रहे हैं, जैसे JS 2098, RVS 2001-04, RVSM 2011-35, NRC 138 है, इन सभी वेराइटियों के बारे में डिस्कस करूंगा। और साथ ही ये भी मैं बताऊंगा कि किस वैरायटी को किस कैटेगरी के किसान को लगाना फ़ायदेमंद हो सकता है और बीज उपलब्धता का क्या स्टेटस है। देखिए, जो फ़िलहाल की परिस्थिति है उसमें JS 9560 का जो अच्छा विकल्प हमें दिख रहा है वो है JS 2034, जिसको आप Safed fulo vali soybean के नाम से जानते हो। इस वैरायटी में JS 9560 के लगभग ये बराबर अवधि की है, वही नब्बे दिन के आसपास इस ये पकाव पे आ जाती है। इस वैरायटी का जो एक ड्राबैक जो मैंने पिछले चार साल में देखा है, क्योंकि मैं पिछले चार साल से JS 2034 का बीज उत्पादन कर रहा हूँ और 200-300 किसानों के यहाँ मैंने प्रदर्शन भी लगाए हैं। इस वैरायटी में ये है कि जब आपके बहुत ज़्यादा बारिश होती है या बहुत कम बारिश होती है, उस परिस्थिति के अंदर इसकी हाइट कम रह जाती है। वैसे अमूमन इस वैरायटी की हाइट है वो आपके सवा से डेढ़ फीट तक रहती है, तो उसमें ये कंबाइन हार्वेस्टिंग में आ जाती है। लेकिन बहुत कम और बहुत ज़्यादा बारिश होती है उस परिस्थिति में नीचे से फलियां आना स्टार्ट हो जाती हैं और कंबाइन से जब अपन कटाई करवाते हैं तो उसमें थोड़ी इसकी दिक्कत आती है। बाकी दाना भी इसका मध्यम आकार का है और उपज इसकी जो सत्रह से अठारह क्विंटल प्रति हेक्टर हमें आराम से मिल जाती है। यानी कि JS 9560 का एक बहुत अच्छा विकल्प JS 2034 है। और इवन किसानों का ये भी फीडबैक है कि साहब इसमें ज़्यादा पानी को ये क्षय शक्ति है, पचानवे साठ की तुलना में ये गलती कम है। इसके बाद में जो नई वैरायटी की हम बात करें, लगभग सौ दिन की अवधि की जो वैरायटियां हैं जो सौ दिन के ऊपर चली जाती हैं, पाँच सात दिन ऊपर, उसमें सबसे पहले अपन बात करेंगे JS 2098 की। ये जबलपुर की वैरायटी है और लगभग दो फीट इस वैरायटी की हाइट रहती है और जो JS 2098 आपकी है इसका अठारह से उन्नीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर आराम से उपज मिल जाती है। लेकिन JS 2034 से करीब दो सप्ताह है इसकी अवधि ज़्यादा है। और इसके बाद में जो एक वैरायटी है वो है आपकी RVS 2001-04। ये वैरायटी भी लगभग दो फीट हाइट की है, लगभग 100 दिन में ये आ जाती है, अठानवे सौ दिन के अंदर आ जाती है और बाईस तेईस क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज मिल जाती है। लेकिन वैरायटी की अनुशंसा जो है वो मध्य प्रदेश के लिए है, लेकिन जो मध्य प्रदेश से सटा एरिया है उस क्षेत्र में भी इस वैरायटी के अच्छे रिजल्ट देखे गए। इसके बाद में नई वैरायटियों में जो है वो आपकी आती है RVSM दो हज़ार ग्यारह डैश पैंतीस। इस वैरायटी का जिक्र किसानों के बीच में आपने आजकल सुना होगा और बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे और इस वैरायटी का जिक्र हो रहा है। ये 2020 की रिलीज़ वैरायटी है। इस वैरायटी की जो औसत उपज है वो 22-23 क्विंटल प्रति हेक्टेयर मिल जाती है और ये भी 100-105 दिन के आसपास ले लेती है। इस वैरायटी के साथ ये अच्छा ही है कि ये ज़्यादा जो बारिश होती है उसको भी ये सह लेती है और ये वैरायटी भी जो सेंट्रल जोन है के लिए ये अनुशंसित है। इसके अलावा एक वैरायटी है जो 2020 में निकली है भारतीय सोयाबीन अनुसंधान संस्थान से, वो है NRC 138। NRC 138 करीब दो फीट हाइट लेती है और ये वैरायटी भी 100-105 दिन के आसपास पकती है, 100 दिन के आसपास की वैरायटी है। 18-20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसकी उपज आती है और ये भी सेंट्रल जोन के लिए अनुशंसित है। और इस वैरायटी का भी ये मान के चला जा रहा है कि ज़्यादा बारिश को ये भी सहन कर लेती है। यदि इन सभी वैरायटियों को एक नज़र से देखा जाए तो फ़िलहाल JS 9560 का उसी अवधि में अच्छा विकल्प JS 2034 है, सफ़ेद फूलों वाली जो कम हाइट की रहती है, क्योंकि अमूमन अपने यहाँ 15 सितंबर के आसपास बारिश चली जाती है और यदि 15 सितंबर के आसपास बारिश चली जाती है तो उस केस में JS 9560 के अलावा जो वैरायटी है कम अवधि की वो JS 2034 ही है। लेकिन जो नई वाली वैरायटी है JS 2098, RVSM 2011-35 और NRC 138, ये तीनों वैरायटियाँ 100 और 105 दिन के आसपास की अवधि की हैं। इन तीनों में भी आप किसी एक वैरायटी को ट्राई कर सकते हो। इनमें RVSM 2011-35 के फीडबैक ज़्यादा अच्छा आ रहा है कि ये पानी को भी सहन कर लेगी और इन दोनों NRC 138 और JS 2098 से उपज भी इसकी थोड़ी ज़्यादा है। और आपकी JS 2098 और NRC 138 का दाना भी थोड़ा छोटा है, उसकी तुलना में आपका RVSM 2011-35 का दाना भी थोड़ा मोटा है। लेकिन यदि हम बात करें कि आ, किस किसान को कौन सी वैरायटी लेनी चाहिए, तो मेरा मानना तो ये है कि जो छोटे किसान हैं उनको तो फ़िलहाल JS 9560 के अलावा JS 2034 लेनी चाहिए और थोड़े एरिया में वो इन नई वाली वैरायटियों को भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन पूरा एरिया इन नई वाली वैरायटियों पे नहीं जाएं, क्योंकि इनकी 100 दिन 105 दिन अवधि है। यदि बारिश जल्दी चली गई तो अपने को नुकसान उठाना पड़ सकता है, यानी कि अपन 15-20% एरिया में अपने लगा सकते हैं। और जो बड़े किसान हैं उनको ये नई वाली वैरायटियाँ ज़रूर ट्राई करनी चाहिए, लेकिन उनको भी शत प्रतिशत एरिया में न करके ज़्यादा रकबा उनको कम अवधि की JS 95-60 या JS 2034 का रखना चाहिए और उनका 20-25% जो रकबा है उन वो आप RVSM 2011-35 या आपका JS 2098 या आप NRC 138 का रख सकते हो। और यदि बीज उपलब्धता की बात करें तो फ़िलहाल JS 2034 का बीज आसानी से आ, हर कहीं किसानों को उपलब्ध है, लेकिन 2098 के बीज की उपलब्धता उतनी नहीं है। लेकिन ये भी आप N S N S C या फिर जो आपकी स्टेट की एजेंसी है उनसे या स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी या कृषि विज्ञान केंद्रों से ले सकते हैं। और जो नई वैरायटी RVSM 2011-35 और NRC 138 है वो 2020 के अंदर ही रिलीज हुई है। सीड चेन में इनका बीज बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए आपको यदि जो प्रोग्रेसिव किसानों के पास यहाँ से मिलता है तो आप उनसे इन वैरायटियों का बीज खरीद सकते हो। नमस्कार, जय हिंद।